आपका अपने चैनल Job Ki News पे। इस चैनल के अंदर आपको लगातार भर्ती से जुड़ी सारी जानकारी मिलती रहती है। ज़्यादातर आपको डिफेंस की भर्तियों की जानकारी यहाँ पे मिलेगी। अगर आप डिफेंस में जाना चाहते हैं और कोई भी भर्ती आ जाए डिफेंस की, आपको सबसे पहले इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मिलेगी। तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। और आज हम आपको टॉप थ्री वैकेंसी बताने वाला हूँ इस वीक की, जो कि डिफेंस के अंदर निकली हुई हैं। आप अप्लाई कर सकते हैं। क्या एज है, कौन कौन अप्लाई कर सकता है, सारा क्राइटेरिया मैं बताऊंगा, नोटिस के साथ दिखाऊंगा आपको कौन कौन से नोटिस आए हैं Indian Army की तरफ से। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अठारह से पच्चीस साल के बीच है, ऑल इंडिया कैंडिडेट कहीं से भी आप बिलोंग करते हैं। और ऑफलाइन आपको ये फार्म भेजना होगा, सारी डिटेल मैं आपको दूंगा नीचे कहाँ पर आपको भेजना होगा। Application form सिर्फ हमारे पास ही मिलेगा आपको पूरा एचडी में, आपको बाहर से ख़रीदने की भी ज़रूरत नहीं है। आप हमारे से ले सकते हैं इसको फार्म को और प्रिंट करवा के भर के और एनवलप में डाल के भेज सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए ट्वेल्थ पास चाहिए स्टेनो के लिए, और आपकी बार्बर के लिए चाहिए, आपकी टेंथ पास होनी चाहिए और एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। और डॉक्यूमेंट मैं आपको दिखा देता हूँ कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको लेके जाने हैं, और डेट मैं सबकी बता देता हूँ। सबके जितने मैं फार्म दिखाऊंगा सारे आपको दस तारीख से पहले पहले भेज देने हैं, दस अप्रैल से पहले पहले। तो इसके अंदर आपके आपके ओरिजिनल, आपके जो टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट आपको ओरिजिनल की फ़ोटोकॉपी भेजनी है। आपको बर्थ सर्टिफिकेट की कॉपी, डोमिसाइल, आपका नेशनलिटी सर्टिफिकेट और पासपोर्ट, इनमें से कुछ भी है आपके पास तो वो आपको भेजना है, ठीक है। और एप्लीकेशन के ऊपर क्लियर लिखना है कैपिटल लेटर के ऊपर कि आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं। और दोस्तों एड्रेस आप देख लीजिए, आपको इस एड्रेस पे ये फार्म भेजना है, ये एड्रेस देख सकते हैं एप्लीकेशन पे, इस एड्रेस पे आपको फार्म सेंड करना अपना। और आप सबसे पहले सिलेक्शन प्रोसेस बता देता हूँ। सबसे पहले आपका एग्ज़ाम होगा, एग्ज़ाम के बाद आपका स्किल टेस्ट होगा, और फिर आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, और फिर मेडिकल होगा छोटा सा, उसके बाद आपको सिलेक्ट कर लिया जाएगा। तो ये थी गोरखा रेजिमेंट सेंटर की सिलेबस, आप देख सकते हैं। नोटिस हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा आपको, वहाँ से भी आप पढ़ सकते हैं। तो दूसरी भर्ती की बात करते हैं, हम दूसरे की तरफ चलते हैं। अगली भर्ती जो निकल के आती है आपकी दोस्तों, वो होती है आर्मी पोस्टल सर्विस विंग के अंदर से। इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, आर्मी का ये पार्ट है, ये भी आर्मी जो पोस्टल सर्विस है उसके अंदर आती है, ब्रिगेड्स ऑफ गार्ड सेंटर की तरफ से निकल के आती है। उसके अंदर ही आपको रहना होता है, वहीं पे आपकी पोस्टिंग होगी और लाइफ टाइम वहीं पे आपकी खट जाएगी। मतलब बहुत अच्छी है, अगर वहाँ के कैंडिडेट है तो अप्लाई कर सकते हैं। तो ट्रेड बता देता हूँ आपको कौन कौन सी हैं। आपकी वॉशरमैन की इसके अंदर ट्रेड आई है, और सॉरी वॉशरमैन की इसके अंदर आपकी ट्रेड में आई है, और गार्डनर की आई है इसके अंदर। और दूसरा दोस्तों मैं बता देता हूँ, इसके अंदर ओबीसी की भी कैटेगरी है और अठारह हज़ार से लेके आपकी सैलरी हो जाएगी। इसके अंदर इन हैंड सैलरी की बात करूँ तो दोनों वैकेंसी में आपकी कम से कम वैकेंसी आप लगा सकते हैं पैंतीस से छत्तीस हज़ार रुपये सैलरी आपको हाथों हाथ मिलेगी। और एज की सभी के अंदर वही पच्चीस साल एज दी गई है दोनों की, पच्चीस साल। और एड्रेस आप देख सकते हैं कहाँ पे आपको भेजना army postal service wing C O brigade of the guards R C Kempty. Kempty के अंदर ही आपको जाना होगा, वहीं पे आपका सारा सिलेक्शन प्रोसेस होगा। डॉक्यूमेंट की बात करूँ तो सारे डॉक्यूमेंट आपको भेज देने हैं, जो पहली वीडियो में बताए थे वही डॉक्यूमेंट होंगे। एड्रेस की बात करूँ तो इस एड्रेस पे आपको भेज देनी है, यहाँ पे जो कैपिटल लेटर में लिखा है। ऑफिशियल नोटिस में आप पढ़ सकते हैं पूरी जानकारी। तीसरी भर्ती की बात करता हूँ मैं, आपको बता देता हूँ। कोस्ट गार्ड के अंदर ये भर्ती आई है पोर्ट ब्लेयर के अंदर, तो इसके अंदर भी अच्छी खासी वैकेंसी आई है, सात वैकेंसी हैं। आपकी ड्राइवर की वैकेंसी है और लेसर की वैकेंसी है और काफ़ी वैकेंसी इसके अंदर छः सात वैकेंसी हैं। इसके अंदर भी अप्लाई कर सकते हैं, तीस दिन के अंदर आप अप्लाई कर सकते हैं, मतलब वही दस अप्रैल से पहले पहले आप इसका फार्म भर के भेज सकते हैं। तो ड्राइवर के लिए अच्छी ट्रेड आ गई है इसके अंदर भी। तो इसके अंदर भी काफ़ी कम इन वैकेंसी का दोस्तों आप ज़रूर अप्लाई करें, क्योंकि कम ही फार्म जाते हैं और सिलेक्शन की उम्मीद ज़्यादा हो जाती है। आपको एक ही वैकेंसी चाहिए, आप ये मत सोचें कि कम वैकेंसी आप एक ही चाहिए। तो सबसे पहले मेन जो हमारी भर्ती आई उसकी तरफ चलते हैं हम अब। तो ये भर्ती आप देख सकते हैं बीजी सेंटर की तरफ से, कल भी मैंने बताया था और आज इसका ऑफिशियल नोटिस आपको दिखा रहा हूँ मैं। तो पूरा नोटिस आप देख सकते हैं, अगर आप पूरी डिटेल वीडियो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है। तो इसका भी पूरा नोटिस हमारे पास आ चुका है, आप देख सकते हैं हमारे पास से आयु में छूट वगैरह और क्या क्या आपका पेपर में होने वाला सारी जानकारी इसके अंदर दी गई है। तो सारी आप पढ़ लीजिए। और इसका अगर आपको Application form चाहिए तो वो हमारे पास से ही मिलेगा आपको ओनली। तो आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पर क्लिक करके आप हमसे वो फार्म ले सकते हैं। जय हिंद, नमस्कार। कुल तीस पदों पे वैकेंसी है दोस्तों, ये ये छोटा सा बता देता हूँ, ये ट्रेड देख सकते हैं आप। जय हिंद, नमस्कार।